IPL के सत्रहवें सीजन का सैंतालीसवां मुकाबला कोलकाता नाइट राइडर्स और दिल्ली कैपिटल्स के बीच खेला जाएगा। ये मैच KKR Team के home ground Eden Garden stadium में खेला जाएगा। कोलकाता नाइट राइडर्स का इसी सीजन अभी तक का मैदान पर काफी बेहतरीन परफॉर्मेंस देखने को मिला है, जिसमें उन्होंने आठ में से पांच मैचों में जी, जीत दर्ज की है और पॉइंट्स टेबल में अभी दूसरे नंबर पर मौजूद है। लेकिन उन्हें अपने पिछले मुकाबले में ढाई सौ से अधिक का स्कोर करने के बावजूद भी हार का सामना करना पड़ा था। वहीं बात की जाए दिल्ली कैपिटल्स टीम की, तो उन्होंने अपने पहले पांच मैचों में सिर्फ एक ही मैच जीता था, लेकिन इसके बाद शानदार वापसी करते हुए पिछले पांच मैचों में से उन्होंने चार अपने नाम किए हैं। आज हम आपको इस मुकाबले की ड्रीम इलेवन टीम के बारे में बताने जा रहे हैं, जिसमें आप किन इलेवन प्लेयर्स को अपनी टीम में रखकर मोटा पैसा छाप सकते हैं। तो वीडियो पूरी देखें। कोलकाता नाइट राइडर्स और दिल्ली कैपिटल्स के बीच होने वाले मैच के लिए आप अपनी ड्रीम इलेवन टीम में विकेटकीपर के रूप में दो प्लेयर्स को शामिल कर सकते हैं, जिसमें पहला नाम आता है ऋषभ पंत का और दूसरा है फिल सॉल्ट। दोनों ही खिलाड़ियों का पिछले कुछ मुकाबलों से शानदार परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है। सोल्ट के बल्ले से पंजाब किंग्स के खिलाफ मैच में शानदार हाफ सेंचुरी देखने को मिली थी। वहीं पंत को लेकर अगर बात की जाए तो वो भी इस समय काफी बेहतरीन बल्लेबाजी कर रहे हैं और पिछले मैच में उनके बल्ले से भी तिरासी रन के आसपास देखने को मिला था, तो आप उनको भी टीम में रख सकते हैं। आप अपनी टीम में बैट्समैन के रूप में चार प्लेयर्स को शामिल कर सकते हैं, जिसमें ट्रिस्टन स्टब्स, श्रेयस अय्यर, वेंकटेश अय्यर और जैक फ्रेजर हैं। स्टब्स पिछले कुछ मुकाबलों से दिल्ली के लिए फिनिशर की भूमिका को भी निभाते हुए बखूबी दिख रहे हैं और अच्छे खासे बल्लेबाजी करके मैच को आखिरी तक लेके जाते हैं और जीत दिलाते हैं। वहीं जैक फ्रेजर ने अपनी आक्रामक बल्लेबाजी से गेंदबाजों के मन में पहले से ही खौफ बनाकर रखा हुआ है। पिछले मैच में आपने देखा होगा जिस हिसाब से उन्होंने बल्लेबाजी करी, गेंदबाज उनके सामने आने से भी थर-थर कांप रहे थे और आज के मैच में भी वो इस प्रकार की बल्लेबाजी कर सकते हैं और हो सके तो सेंचुरी भी लगा सकते हैं। अब KKR की टीम से आप श्रेयस अय्यर और वेंकटेश अय्यर को भी शामिल कर सकते हैं, जिनका पिछले कुछ मैचों में बल्ले से शानदार फॉर्म देखने को मिला है। पिछले मैच में श्रेयस अय्यर ने दस गेंदों में अट्ठाईस रन मारा था। उसके बाद वेंकटेश अय्यर भी अच्छे खासे बल्लेबाजी करके गए थे। तो ये प्लेयर्स आप अपनी टीम में रखेंगे तो आपको ज़्यादा अच्छे पॉइंट्स मिलेंगे और जीत के सामने ज़्यादा मतलब चांसेस भी हैं। अगर ऑलराउंडर की बात करें तो आप अपनी ड्रीम इलेवन टीम में तीन ऑलराउंडर्स को रख सकते हैं। पहले आंड्रे रसल, फिर है सुनील नारायण और फिर है अक्षर पटेल। भाई आंड्रे रसल ने पिछले मैच में अच्छे खासी गेंदबाजी करी थी, बल्लेबाजी से इतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दिया था, लेकिन ऑलराउंड अगर पूरा मैच देखा जाए अभी तक का उनका जो नौ दस मैच खेल चुके हैं उसमें उन्होंने बल्ले और गेंदबाजी दोनों से अच्छी खासी भूमिका निभाई है। और उसके बाद बात आती है सुनील नारायण की, तो पिछले मैच में भी सत्तर रन मार के गए हैं, उससे पिछले मैच में भी अच्छा परफॉर्मेंस किया है, तो वो आपके टीम में होने जरूरी हैं, क्योंकि वो फिलहाल ऑरेंज कैप की रेस में भी अच्छे खासे पॉइंट्स में चल रहे हैं और उसके बाद रन भी अच्छा बना रहे हैं, गेंदबाजी भी अच्छी कर रहे हैं, फील्डिंग भी अच्छी कर रहे हैं। और अक्षर पटेल भी बीच बीच में आकर लास्ट में आकर अच्छे खासे रन बना के चले जाते हैं, विकेट भी लेते हैं और टीम को अच्छा खासा सपोर्ट भी करके जाते हैं। और KKR में इन प्लेयर्स का अच्छा खासा रिकॉर्ड भी है, चाहे वो सुनील नारायण हो चाहे आंद्रे रसल हो, अच्छी खासी बल्लेबाजी और गेंदबाजी भी करते हैं, तो ये आपकी टीम में होने जरूरी हैं। वहीं अगर आप बॉलर्स की बात करी जाए तो आप पहली पसंद रखें कुलदीप यादव को। कुलदीप यादव अच्छी खासी स्पिन बॉलिंग कर रहे हैं और अच्छे खासे विकेट्स भी निकाल के दे रहे हैं। दूसरे अगर गेंदबाज की बात करी जाए तो आप वरुण चक्रवर्ती को रख सकते हैं, क्योंकि वो भी अच्छे खासे फॉर्म में चल रहे हैं। उनकी भी गेंद बैट्समैन समझने में थोड़ा सा टाइम लगा रहे हैं, लेकिन हाँ इस बार आपने IPL के जितने भी मैचेस देखे हैं, बयालीस के बयालीस मैचों में आपने एक चीज़ देखी हो कि भाई अभी तक बल्लेबाजों की चल रही है, बल्लेबाज मार रहे हैं। और बचे हुए बाकी चार मैच, मैचों में ऐसा हुआ है कि उनके अंदर गेंदबाजों का मतलब दबदबा रहा है। तो ये हो सकता है कि आज के दिन, जैसे पिछले मैच में आपने देखा हो चेन्नई की, चेन्नई के लिए जिस हिसाब से हुआ था और एस आर एच का जिस हिसाब से मैच हुआ है उसके अंदर गेंदबाजों का दबदबा ज़्यादा रहा है, इसी वजह से हैदराबाद हार गई, क्योंकि भाई चेन्नई के गेंदबाजों ने क्या अच्छी गेंदबाजी करी, बल्लेबाजों ने भी बल्लेबाजी करी, लेकिन गेंदबाजों का बहुत ही ज़्यादा इसमें योगदान रहा है, इस वजह से मैच जीती है वो चेन्नई, नहीं तो हार जाती। इसीलिए आज के मैच में भी भाई गेंदबाज हावी पड़ सकते हैं, तो ऐसे में आप स्पिनर्स को अपनी टीम में रखें। अब बात आती है कप्तान और वाइस कप्तान की। आप कप्तान रखें सुनील नारायण को और वाइस कप्तान रखें ऋषभ पंत को, क्योंकि भाई ये दोनों बल्लेबाज भरोसेमंद के हैं। बाकी इनकी टीम में अगर देखा जाए जो ड्रीम इलेवन की टीम बनी है उसके अंदर ऐसा है कि भाई मान लीजिए ओपनर दिल्ली के जो है, ठीक है, वो भाई फ्रेजर चले ना चले इसका कोई भरोसा नहीं है। बाकी भी प्लेयर्स ऐसे ही हैं कि भाई चले ना चले, लेकिन ये दो प्लेयर्स ऐसे हैं जो कंसिस्टेंटली भाई बल्लेबाजी करते आ रहे हैं और अच्छा खासा रन बना रहे हैं, ठीक है। तो ये आपके टीम में रहेंगे अगर वाइस कैप्टन और कैप्टन, तो आपको जीतने के ज़्यादा चांसेस रहेंगे।